नमस्कार दोस्तों, तो अभी तक हमने टोटल 87 क्वेश्चन पेपर डिस्कस कर लिए हैं। आज हम क्वेश्चन पेपर नंबर 88 डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप सभी को जो है इसका पीडीएफ Telegram channel पर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक Telegram channel को ज्वाइन नहीं किया है तो ज़रूर ज्वाइन करें। इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रखी है। और साथ ही साथ आपकी जो एग्ज़ाम है वो 19 जून को ही होगी, ये कंफर्म कर दिया गया है mppsc के द्वारा। कल ही नोटिफिकेशन जारी करके जो है उन्होंने जो एग्ज़ाम सेंटर्स हैं उनके बारे में थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन दी है। और साथ ही साथ स्टेट फॉरेस्ट सर्विसेज मेंस का एग्ज़ाम भी जो है जल्द ही कंडक्ट कराया जाएगा, ये इन्फॉर्मेशन भी प्रोवाइड कर दी गई है। ठीक है। और फ्रेंड्स, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग हमारे इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आपको टेलीग्राम की लिंक मैंने दे रखी है, वहाँ पे आपको पीडीएफ डेली बेसिस पे देखने को मिल जाती है, तो आप लोग टेलीग्राम से भी पीडीएफ को डाउनलोड करके अपनी तैयारी को बूस्ट कर सकते हैं, है ना। तो आपके पास ओनली कितने दिन बचे हैं? अठारह दिन। तो अठारह दिन में अपना जो है सबसे बेस्ट देने की तैयारी जो है आपको करना चाहिए। तो पूछा है कि संघ लोक सेवा आयोग के बारे में निम्न में से क्या सही है। ठीक है, तो यहाँ पे यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के बारे में बात की गई है। तो यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के बारे में जो है क्या-क्या सही है ये बताना है। तो ये संवैधानिक निकाय है, बिल्कुल सही है। अध्यादेश द्वारा गठित किया गया तो ये नहीं किया गया है, क्यों? क्योंकि संविधान के आर्टिकल 315 में इसका डायरेक्टली वर्णन है, तो ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, है ना। अगला सवाल है कि आ, सिविल न्यायालय की इसको शक्तियाँ प्राप्त है। फिर दिया है सरकार की सलाहकारी संस्था है, तो एडवाइजरी बॉडी है और सिविल न्यायालय की इसको शक्तियाँ प्राप्त है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? सी। ठीक है, तो वन थ्री फोर जो है हमारे आंसर हो जाएंगे। देखो आर्टिकल 315 से लेके आर्टिकल 323 तक जो है ना यूपीएससी, स्टेट पीएससी और जॉइंट पब्लिक सर्विस कमीशन का वर्णन किया गया है। देखो स्टेट पीएससी और यूपीएससी ये दोनों कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, but joint public service commission जो है ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है। इसे जो है मतलब पार्लियामेंट्री एक्ट के द्वारा तैयार किया जाता है। जैसा कि पंजाब और हरियाणा के लिए जॉइंट पब्लिक सर्विस कमीशन 1966 में स्था-, स्थापित किया गया था, आपको पता ही होगा। उसके साथ साथ जो है यहाँ पे और क्या बातें इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। हाँ, तो संघ लोक सेवा आयोग में कितने मेंबर्स होते हैं ये डिपेंड करता है प्रेसिडेंट की विल पावर के ऊपर। ठीक है, और इनको अपॉइंट कौन करता है? तो प्रेसिडेंट करता है। कितने समय के लिए करता है? तो छः साल और पैंसठ साल के लिए, है ना। छः साल मतलब उनका टेन्योर होता है छः साल का, और पैंसठ साल उनकी एज होती है। ठीक है, इसके साथ साथ आर्टिकल 315 से 323 तक आपका यूपीएससी का वर्णन किया गया है। अगला सवाल क्या बोला है कि लोक लेखा समिति, जिसको क्या बोला जाता है, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के बारे में निम्न में से कौन सा तथ्य सही नहीं है बताना है। ठीक है, तो सही नहीं है तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, यह रिपोर्ट संसद व राष्ट्रपति को भेजती है, तो ये स्टेटमेंट गलत है। ये किसको भेजती है?
एक मिनट, यहाँ क्या बोला है, सही नहीं है बोला है ना, तो दूसरे का सही आंसर हो जाएगा सी, लोक लेखा समिति अपनी रिपोर्ट संसद या राष्ट्रपति को भेजती है, यह कथन सत्य नहीं है, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं। अच्छा बताइएगा कि ये रिपोर्ट किसको भेजती है, है ना। बहुत आप लोगों ने पढ़ाई की है अभी तक, जो है हमने इतनी सारी टेस्ट सीरीज सॉल्व की है, तो बताइए कि ये रिपोर्ट जो है ना पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ये भेजती किसको है, और ये भी बताइएगा कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में टोटल कितने मेंबर होते हैं। अगला है, नीति आयोग के कार्यों में निम्नलिखित में से कौन सा एक कार्य शामिल नहीं है, ठीक है। तो कौन सा कार्य शामिल नहीं है, तो भारत की पंचवर्षीय योजनाओं का निर्माण करना। तो ये पंचवर्षीय योजना जो है ना, ये प्लानिंग कमीशन बनाता था और प्लानिंग कमीशन ही ख़त्म हो गया, तो नीति आयोग जो है वो अपने हिसाब से काम करता है अब, ठीक है। तो ये जो है बड़ी बड़ी योजनाएँ लेकर के आता है, लॉन्ग टर्म सॉल्यूशंस जो है वो किसी प्रॉब्लम को लेकर आते हैं। बोला है राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग को निम्न में से कौन सी शक्तियाँ प्राप्त है, तो ये कौन कौन सी शक्तियाँ प्राप्त है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स दीवानी न्यायालय, ठीक है। फिर रिकॉर्ड मांगने की शक्ति, जांच कराने की शक्ति, फौजदारी न्यायालय की शक्ति तो ये नहीं है, बाकी सभी सही हो जाएंगे, है ना। फौजदारी बोले तो क्रिमिनल जो कोर्ट है उसकी शक्तियाँ प्राप्त नहीं है, इसको सिविल न्यायालय की शक्तियाँ प्राप्त है, ठीक है। अगला है राष्ट्रीय महिला आयोग की संरचना में शामिल होते हैं, तो क्या क्या होता है इसमें, तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक तो इसमें चेयरमैन होता है, एक सचिव होता है और पांच सदस्य होते हैं, तो टोटल मिला के इसमें छः मेंबर देखने को मिलते हैं। अगला है कि एनसीपीसीआर मतलब national commission for protection of child right को प्राप्त शक्तियों में इनमें से कौन सी एक नहीं है, तो देखो सिविल न्यायालय की तो है, दस्तावेज की खोज करना भी है, पीड़ित को अंतरिम राहत देते हुए रुपयों की व्यवस्था करना ये भी है। एक मिनट, पीड़ित को अंतरिम राहत देते हुए, तो ये जो है ना ये गलत हो जाएगा, है ना। शपथ पत्रों का साक्ष्य प्राप्त करना ये स्टेटमेंट सही है, बट पीड़ित को अंतरिम राहत देते हुए रुपयों की व्यवस्था ये नहीं करता, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं, बोला है कि भारतीय संविधान का भाग 16 330 से 342 तक ये किससे संबंधित है, तो देखो भाग 14 जो है वो यूपीएससी से रिलेटेड है, भाग 15 में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का वर्णन किया गया है, तो भाग 16 जो है वो किससे संबंधित है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स डी, है ना। लोकसभा में अनुसूचित जाति जनजाति के आरक्षण तथा एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के प्रतिनिधित्व से। फिर दिया है काका कालेलकर द्वारा प्रस्तुत प्रतिवेदन के मुख्य बिंदु इनमें से कौन से नहीं थे, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ये एक संवैधानिक संस्था के गठन का प्रस्ताव इन्होंने दिया था, यही गलत हो जाएगा, बाकी सारे सही है। <clears throat> अगला है कि भारत में सूचना का अधिकार किन क्षेत्रों में लगता है, तो किन क्षेत्रों में लगता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा डी, संपूर्ण प्रदेश में, ठीक है। अब कोई भाग ऐसा नहीं रह गया जहां ना लगे। एनजीटी बोले तो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल पर्यावरण से संबंधित कितने कानूनों के तहत जो है नागरिक मामलों की सुनवाई करता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड सात, ठीक है। तो सात वो एक्ट है जिसके तहत ये सुनवाई करता है और नेचुरल जस्टिस पर भी ये बिलीव करता है। अगला है कि वास्तव में भारत में इलेक्ट्रॉनिक्स के उपयोग को महत्व मान्यता खालिस्तान और खालिस्तान दोनों के प्रयासों से मिली है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा होमी जहांगीर भाभा और विक्रम साराभाई। संचार इलेक्ट्रॉनिक्स के विकास में के लिए निम्न में से किस प्रौद्योगिकी की सहायता नहीं ली गई? तो किसकी सहायता नहीं ली गई है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हैवी मशीनरी का। ठीक है, अब संचार प्रौद्योगिकी में हैवी मशीनरी का इस्तेमाल नहीं होता उतना। भारत में भारतीय विज्ञान संस्थान जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो भारतीय विज्ञान संस्थान आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा? तो ये बेंगलुरु में देखने को मिलेगा। ठीक है, बेंगलुरु जो है वो कैपिटल है किसकी? कर्नाटका की। अगला, इनमें से किस कंप्यूटर का प्रयोग विज्ञान और अभियांत्रिकी, रक्षा एवं अंतरिक्ष में प्रयुक्त अत्याधुनिक कार्यों को पूर्ण करने के लिए किया जाता है? तो ये हो जाएगा आपका मैसिवली पैरेलल सुपर कंप्यूटर। ठीक है, अगला सवाल है कि इलेक्ट्रॉनिक के अंतर्गत निम्न में से किन प्रक्रमों का अध्ययन जो है वो किया जाता है? तो ये किया जाता है उपरोक्त सभी का, डायोड, ट्रांजिस्टर और दोलन। इलेक्ट्रॉनिक्स में प्रयोग किए जाने वाले प्रकरणों में सबसे अधिक प्रयुक्त होने वाला पदार्थ खाली स्थान है। तो ये इसका किसका प्रयोग किया जाता है इसमें? अर्धचालक। अर्धचालक बोले तो सेमीकंडक्टर इसको बोलते हैं। अगला सवाल है कि अर्धचालकों में चालन बैंड और संयोजक बैंड के बीच के खाली स्थान को क्या कहा जाता है? तो इसको क्या कहा जाता है? तो ये होता है बैंड गैप। ठीक है, रोबोटिक शब्द का पहली बार प्रयोग किस नाटक में किया गया था? तो ये किस में किया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा आर यू आर. ठीक है, अगला सवाल है, इसमें बोला है फ्रेंड्स कि भारतीय विज्ञान संस्थान खालिस्तान द्वारा माइक्रो प्रोसेसर पर आधारित एक विशेष प्रकार का रोबोटिक आर्म निर्मित किया गया है, जिन्हें सामान्य मानव द्वारा सफलतापूर्वक संचालित किया जा सकता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बेंगलुरु के द्वारा। भारत के सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के centre for development advance computing, है ना, सीडिंग सी डैक बोलते हैं इसको, और इसराइल की एफ टी एफ टेक्नोलॉजीज ने सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में हिंदी भाषा के कार्य करने के लिए सॉफ्टवेयर का विकास किया है। तो इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है फ्रेंड्स रचना। ठीक है, क्या नाम है इसका? रचना। ये भी इम्पोर्टेंट सवाल था। अगला सवाल है कि नेशनल कायाकिंग कैनोइंग चैंपियन 2021 का आयोजन जो है ये कहाँ पर किया गया था? तो इसका आयोजन किया गया है हिमाचल प्रदेश में। ठीक है, नेशनल कायाकिंग कैनोइंग। अगला है रेखा चित्र श्रेणी में अखिल भारतीय महादेवी वर्मा पुरस्कार दिल्ली के संजय सिन्हा को खालिस्तान के लिए दिया गया है। तो ये दिया गया है शुक्रिया के लिए। अगला है कि बदरवास जैकेट किस जिले से एक जिला का उत्पाद के लिए चुनी गई है? ये कहाँ के लिए, मतलब कहाँ से चुनी गई है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा शिवपुरी। ठीक है, शिवपुरी जिसको पर्यटन नगरी का स्थान प्राप्त है। फिर बोला है कि इस राज्य शासन ने मध्य प्रदेश में उद्योगों के वित्तीय लेन देन में 45 दिन की समय सीमा के बाद होने वाले विवाद की स्थिति में समझौता आदि करवाने के लिए प्राधिकरण की गतिविधियों में रुचि प्रदर्शित की है। तो ये है गुजरात। ठीक है, और गुजरात से याद आया कि अभी जो आईपीएल जो जीता गया है ना, वो गुजरात टाइटियन गुजरात टाइटंस के द्वारा जीता गया, वर्ष 2022 का जो टाइटल है। ठीक है, तो इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में आप लोग पढ़ लीजिएगा। वैसे mppsc में क्रिकेट को लेके जो है सवाल थोड़े से कम आते हैं, है ना, क्यों? क्योंकि क्रिकेट के बारे में नॉलेज जो है इंडिया के छोटे बड़े हर एक इंसान को थोड़ा ज़्यादा होता है ना, इसी वजह से सवाल ही कम पूछे जाते हैं। विधानसभा के मानसरोवर सभागार में बिछड़े कई बारी बारी पुस्तक का विमोचन किया गया है, तो ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो 25 का सही आंसर हो जाएगा शिवराज सिंह चौहान के द्वारा। अगला सवाल है फ्रेंड्स, बोला है कि यूरोपीय संघ की संसद के अध्यक्ष चुने गए हैं, तो कौन चुने गए हैं? तो इसका नाम है रोबर्टा मेट्सोला, रोबर्टा मेट्सोला। अगला है कि स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी जो है वो कौन सी है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा उपरोक्त तो दोनों, है ना, आईएनएस कलवरी और आईएनएस वेला। ठीक है, सबसे युवा सांसद जो है इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है चंद्रानी मुर्मू। ठीक है, चंद्रानी मुर्मू। अच्छा बताइएगा कि चंद्रानी मुर्मू जो है वो किस पर्टिकुलर स्टेट से बिलोंग करती है। फिर बोला है Saint Andrews the Apostle award 2019 किस देश को दिया गया है? तो ये किसको दिया गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा रशिया को। ठीक है, किसको दिया गया है? रशिया को। देखो रशिया यूक्रेन के बीच में अभी युद्ध हुआ था, तो रशिया और यूक्रेन जो है ना, थोड़ा सा आप लोग उसके बारे में पढ़ लीजिएगा। साइलेंट वैली बचाओ प्रचारक कौन थे? तो इसके प्रचारक कौन थे? तो ये थे एम के प्रसाद। अगला सवाल है कि आत्महत्या का थैला जो है वो किसे कहा जाता है? तो ये किसे कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा लाइसोसोम को। फिर दिया है तारक केंद्रक का कार्य करता है, तो तारक केंद्रक का कार्य कौन करता है? तो ये करता है तर्कु निर्माण। अगला सवाल देखते हैं, पहाड़ पर चढ़ता आदमी आगे की तरफ झुकने के कारण खालिस्तान होता है, तो कारण क्या होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका डी, है ना, स्थिरता जो है बढ़ जाती है अगर वो सामने की तरफ झुक जाए तो। अगला है भारी वर्षा के बाद भी वनों में जल नहीं बहता, कारण क्या है? तो फ्रेंड्स इसका कारण जो है वो क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा वर्षा का जल जो है वृक्षों से टपकता है और भूमि में रिश्ते रहता है धीरे धीरे। भोजन पिरामिड भोजन तत्वों के व्यवस्थीकरण को प्रदर्शित करता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक संतुलित आहार में आवश्यक अनुपात के क्रम को। अगला है कि किसी वृक्ष के वय का अनुमान इसके द्वारा लगाया जा सकता है। तो देखो एक तो क्रेस्कोग्राफ जो है ना, इसका इस्तेमाल किया जाता है एज मेजरमेंट करने के लिए, और यहाँ पे पूछा गया है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी, वार्षिक वलयों की संख्या। फिर यह है प्रोटीन का एक अच्छा स्रोत जो है वो क्या होता है? तो ये होता है मूंगफली। भोजन पकाने में कौन सा विटामिन जो है वो नष्ट हो जाता है? तो 38 का सही आंसर क्या हो जाएगा? विटामिन सी। ठीक है, देखो अच्छा आप लोग बताइएगा कि विटा मतलब कौन से विटामिन जो है ना वो वाटर सॉल्यूबल होते हैं और कौन से फैट सॉल्यूबल होते हैं। अगला सवाल है कि अचानक होने वाले वंशागत परिवर्तन जो है वो क्या कहलाते हैं? तो इनको कहा जाता है उत्परिवर्तन। क्या कहा जाता है? उत्परिवर्तन। अगला है कि मृदा के अध्ययन का उल्लेख करने के लिए प्रयुक्त शब्द जो है वो क्या है? तो इसको क्या कहा जाता है? तो ये हो जाएगा भूमि विज्ञान। ठीक है, अगला सवाल है 41, पूंजीगत व्यय ने 2020-21 जो है फाइनेंशियल ईयर में कितने प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? 26.5%। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं, बोला राज्यों के सकल राजकोषीय घाटा 2020-21 जो है और 2021-22 के बीच जो है खालिस्तान प्रतिशत राजकोषीय उत्तरदायित्व विधान की सीमा को पार करने का अनुमान है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तीन प्रतिशत। अगला सवाल देखते हैं, इसमें क्या बोला है? वित्तीय वर्ष 2021-22 में पूंजीगत व्यय के लिए विशेष सहायता की योजना को कितने भागों में बांटा गया है? तो कितने भागों में बांटा गया है? तो 43 का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड सी, ठीक है, तीन भागों में। रुपए की परिवर्तनीयता का तात्पर्य है, तो इसका तात्पर्य क्या होगा? तो ये होगा रुपए को अन्य प्रमुख मुद्राओं और अन्य प्रमुख मुद्राओं को रुपये में मुफ्त में परिवर्तन करने की अनुमति। अगला है कि शून्य आधारित बजट का क्या अर्थ होता है? तो इसका मतलब क्या होता है? तो ये होता है फ्रेंड्स हर बार बिल्कुल नए सिरे से बजट तैयार करना। निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन एक राज्य सरकार को ग्राम पंचायतों को संगठित करने के लिए निर्देशित करता है? तो आर्टिकल 40 जो है, जो कि डीपीएसपी में इसका वर्णन किया गया है, ये इससे रिलेटेड, ठीक है। लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक जो है किसके द्वारा आहूत की जाती है? तो ये की जाती है लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा। तो 47 का सही आंसर, एक मिनट, लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक किसके द्वारा आहूत की जाती है बोला है ना, है ना, तो ये राष्ट्रपति द्वारा की जाती है और इसको प्रिसाइड कौन करता है? तो स्पीकर करता है। भारत के संविधान में निम्नलिखित में से क्या कथित है? ठीक है, ये बताना है हमको। तो राष्ट्रपति संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं होगा। फिर दिया है संसद राष्ट्रपति और दो सदनों से मिलकर बनेगी, ठीक है। तो क्या ये स्टेटमेंट सही है? तो 48 का सही आंसर क्या हो जाएगा? One and two both are right. अगला सवाल देखते हैं, इसमें बोला है कि संसद की स्थायी समिति बोले तो परमानेंट कमेटी के सदस्यों को लोकसभा एवं राज्यसभा के किस अनुपात में लिया जाता है? तो ये किस अनुपात में लिया जाता है? तो फ्रेंड्स इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा 49 का ए, क्रमशः दो और एक के अनुपात में, ठीक है। जैसे देखो जो पब्लिक अकाउंट कमेटी है ना, इसमें टोटल मेंबर कितने होते हैं? बाईस होते हैं, है ना। तो इस बाईस में से जो सात मेंबर है वो होंगे राज्यसभा से, ठीक है, और जो पंद्रह मेंबर होंगे वो कहाँ से होंगे? लोकसभा से, ठीक है। जो एस्टिमेट कमेटी होती है ना, इसमें मेंबर्स जो है सिर्फ और सिर्फ लोकसभा से ही चुने जाते हैं। एक और कमेटी होती है कौन सी? आपकी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी हो गई, एक पब्लिक अंडर अंडरटेकिंग हो गई, है ना, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग वाली एक कमेटी होती है, उसमें भी बाईस मेंबर आपको देखने को मिलते हैं। भारत का उच्चतम न्यायालय कानून या तथ्य के मामले में राष्ट्रपति को परामर्श देता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा तभी जब वह ऐसे परामर्श के लिए कहता है, ठीक है। अच्छा बताइएगा कि ये परामर्श जो है ना इन दोनों के बीच में कौन से आर्टिकल के तहत होता है। अगला है कि इक्यावनवा जिला अगर मालवा जो है वो कब बनाया गया था? तो वर्ष 2013 में बनाया गया था, ठीक है, वर्ष 2013 में बनाया गया था। अच्छा आप लोग मुझे जो है ना पर्टिकुलर डेट बताइएगा कि किस डेट पे ये बनाया गया है, ठीक है। उसके साथ साथ बताइएगा कि बावनवा जिला जो है वो भी कब बनाया गया है। राज्य के केंद्रीय पहाड़ी इलाकों की ढलान किस दिशा की ओर होती है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बावन का डी।
बावन का आंसर क्या हो जाएगा? डी, उत्तर की ओर। ठीक है, देखो ये जो है ना मध्य प्रदेश का ही सवाल है। इसमें जैसे आप ज़्यादातर नदियाँ देखेंगे एक नॉर्थ डायरेक्शन में फ्लो हो रही है, तो इसीलिए इसका ढलान जो है किधर हो जाएगा? उत्तर की ओर। दक्षिणी बुंदेलखंड क्षेत्र में साधारणतः निम्नलिखित में से किस प्रकार की मिट्टी जो है आपको देखने को मिल जाती है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा काली मिट्टी। अगला सवाल है कि किस नदी को घाटी गहरी खड्ड भूमि के लिए विख्यात है? ठीक है, तो ये कौन सी फेमस है नदी? इसका नाम है चंबल नदी। चंबल नदी जो है वो मध्य प्रदेश की सेकंड लार्जेस्ट रिवर है। नौ सौ पैंसठ किलोमीटर के आसपास इसकी आपको लंबाई देखने को मिल जाती है। सबसे लॉन्गेस्ट रिवर है नर्मदा, तेरह सौ बारह किलोमीटर। एमपी में एक हज़ार सतहत्तर किलोमीटर इसका फ्लो है, है ना। चंबल पर जो है एक तो गांधी सागर डैम है, राणा प्रताप सागर डैम है, कोटा बराज है, है ना। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डैम यहाँ पे बनाए गए हैं। 1954 में जो है ये प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया था। उसके बाद 1960 में सबसे पहला प्रोजेक्ट बन के तैयार हुआ था गांधी सागर डैम, है ना, जो कि आपको नीमच में देखने को मिल जाता है, नीमच मंदसौर में, है ना। मध्य प्रदेश में भावांतर भुगतान योजना जो है वो किस क्षेत्र से संबंधित है? तो कृषि से संबंधित है, है ना। जो भाव जैसे किसान जो है इनके लिए ये योजना लाई गई है मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा। रीवा में महाराजा का कौन सा खेल रिजर्व परिवर्तित किया गया है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सी, है ना, बांधवगढ़ अभ्यारण्य। अच्छा बताइएगा कि बांधवगढ़ अभ्यारण्य जो है ये कहाँ पर है, ठीक है, और बांदीपुर अभ्यारण्य ये भी आप लोग बताइएगा, और महादेव अभ्यारण्य जो है ये भी कहाँ पर स्थित है बताइए, ठीक है। अगला सवाल क्या बोला है, राज्य में कौन सी खनिज नीति जो है अभी प्रेजेंट में चल रही है? तो देखो अभी प्रेजेंट में जो है दो हज़ार दस की जो खनिज नीति है वो चल रही है। बताइएगा कि पहली जो मिनरल पॉलिसी है या खनिज नीति वो कब आई थी? मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में कॉम्प्लेक्स स्थापित किया गया है, तो ये कौन सा कॉम्प्लेक्स स्थापित किया गया है? तो 58 का सही आंसर हो जाएगा एग्रो कॉम्प्लेक्स, ठीक है। निम्न में से मध्य प्रदेश के किस जिले में वेलस्पन और परि, वेलस्पन और परियोजना लगी है? ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? नीमच जिले में। अगला सवाल देखते हैं, इसमें क्या बोला है फ्रेंड्स कि सागर आकाशवाणी केंद्र की स्थापना जो है ये कब हुई थी? तो ये जो है बहुत ही पर्टिकुलर डेट का सवाल पूछ लिया है, तो दो मई उन्नीस सौ तिरानवे को जो है इसकी स्थापना की गई थी। वित्तीय वर्ष 2020-21 में, है ना, अग्रिम अनुमानों के दौरान मध्य प्रदेश के फसल क्षेत्र में कितने प्रतिशत की वृद्धि जो है वो हुई है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? 61 का बी, 3.66। बोला है अदृश्य निर्यात का अर्थ जो है वो क्या होता है? तो इसका अर्थ होता है आपका सेवाओं का निर्यात, ठीक है, जो सर्विसेज होती है ना उसी को बोलते हैं अदृश्य निर्वात। फिर जो है बोला है मध्य प्रदेश में गाँवों की कुल संख्या जो है वो कितनी है? तो ये पचास हज़ार से अधिक आपको देखने को मिलती है, तो यही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल पूछा गया है फ्रेंड्स, कि क्या बोला है इसमें, इंडिया विज़न 2020 जो है ये किसके द्वारा तैयार किया गया था? तो ये तैयार किया गया है आपकी एसपी गुप्ता कमेटी के द्वारा। ठीक है, एसपी गुप्ता समिति के द्वारा इंडिया विज़न 2020 तैयार किया गया था। मध्य प्रदेश के घटते लिंगानुपात को कम करने के लिए कौन सी योजना जो है वो शुरू की गई है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका 65 का ए। ठीक है, स्वागत लक्ष्मी योजना। कौन सी योजना है ये? स्वागत लक्ष्मी योजना। ठीक है, 65 का सही आंसर हो जाएगा आपका स्वागत लक्ष्मी योजना। और देखो आप लोग बताइएगा कि इंडिया में जो है वो कौन सी स्कीम जो है लागू की गई है। ठीक है, ये लिंगानुपात जो है उसको थोड़ा सा सुधार करने के लिए। फिर बोला है राज्य के लिए अनिवार्य तत्व जो है वो क्या है? तो अनिवार्य तत्व आपको देखने को मिलेगा जनसंख्या के साथ साथ उपरोक्त दोनों, मतलब भूभाग संप्रभुता। कल्याणकारी राज्य का उद्देश्य क्या होता है? तो कल्याणकारी राज्य का जो उद्देश्य है अधिक अधिकतम संख्या का अधिकतम कल्याण सुनिश्चित करना, कमजोर वर्गों का कल्याण करना, तो दोनों हमारे आंसर हो जाएंगे सी। ठीक है, फिर किसी राज्य की राजधानी के नाम में परिवर्तन कैसे होता है? तो ये सिंपल मेजॉरिटी के द्वारा होता है, है ना, पार्लियामेंट करती है। तो 68 का सही आंसर क्या हो जाएगा? संबंधित राज्य विधानमंडल द्वारा केंद्र सरकार की सहमति से। ठीक है, अगला, निम्नलिखित में से कौन सा एक मुख्यमंत्री का अधिकार कार्य नहीं है? ठीक है, मुख्यमंत्री का अधिकार कार्य नहीं है बताना है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? <clears throat> इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ए, मंत्रियों की नियुक्ति एवं उनके विभागों का वितरण करना। ठीक है, विभागों का तो वितरण करता है बट नियुक्ति नहीं करता। नियुक्ति कौन करता है? तो ये गवर्नर करता है। अगला है मध्य प्रदेश विधानसभा के सभापति खालिस्तान कौन है? ठीक है, तो इनका नाम क्या है अभी प्रेजेंट में? इनका नाम है गिरीश गौतम। ठीक है, अभी प्रेजेंट में स्पीकर कौन है? तो इनका नाम है गिरीश गौतम। अच्छा, आप लोग बताइएगा कि डिप्टी स्पीकर प्रेजेंट में कौन है, उसके साथ साथ ये भी बताइएगा कि सबसे पहले जो स्पीकर है वो कौन थे और सबसे पहले डिप्टी स्पीकर वो कौन थे। ठीक है, और ये भी बताइएगा कि अभी प्रेजेंट में लीडर ऑफ अपोजिशन जो है वो कौन है। यूनानियों ने भारत को किस नाम से संबोधित किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा इंडिया, है ना, ए। फिर है मिजोरम में बस्ती समरूप मुख्यतः जो है घटकों के साथ साथ रैखिक प्रतिरूप का है, क्योंकि, तो इसका सही आंसर हो जाएगा घाटियाँ जो है कटकों की अपेक्षा ठंडी है। लावा मिट्टियाँ जो है पाई जाती है, तो लावा मिट्टी आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी? तो 73 का सही आंसर हो जाएगा मालवा प्लेटू में। अगला सवाल देखते हैं, मालवा प्लेटू में आपको ब्लैक सॉइल देखने को मिलती है ना, और वो जो है वो बेसाल्टिक लावा से ही मिलके बनी है। अगला है इंदिरा गांधी नहर का उद्गम जो है ये कहाँ पर है? तो 74 का सही आंसर हो जाएगा आपका हरिके बैराज। एक मार्क क्या है? तो कृषकों की एक सहकारी समिति है, तो गुणवत्ता गारंटी की मोहर है, तो ये क्या है? तो 75 का आंसर हो जाएगा गुणवत्ता गारंटी की मोहर। पृथ्वी दिवस जो है हर साल कब मनाया जाता है? तो 76 का आंसर हो जाएगा 22 अप्रैल को। अच्छा, बताइएगा कि इस बार का जो पृथ्वी दिवस मनाया गया है उसकी थीम क्या थी? ठीक है, फिर है इंटरनेशनल डेट लाइन खींची जाती है, तो ये कहाँ से खींची जाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रशांत महासागर से होकर। अगला सवाल है कि पृथ्वी की आयु निर्धारित करने में निम्नलिखित में से कौन सी विधि का प्रयोग किया जाता है?
तो कौन सी विधि का प्रयोग किया जाता है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? यूरेनियम डेटिंग का, ठीक है, यूरेनियम डेटिंग का, है ना। और देखो कार्बन डेटिंग का इस्तेमाल किसमें करते हैं? तो जीवाश्मों की आयु का पता लगाने के लिए। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा समूहन सही नहीं है, है ना, कौन सा सही नहीं है? तो 79 का सही आंसर हो जाएगा टेलीग्राफ प्लेटू जो है ये हिंद महासागर में नहीं है, ये अटलांटिक महासागर में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा बाल्कन देश नहीं है? तो कौन सा बाल्कन देश नहीं है? तो सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? ऑस्ट्रिया, ठीक है। बाकी आपको ये स्लोवेनिया, रोमानिया, बुल्गारिया ये सारे के सारे कहाँ के हैं? ये बाल्कन कंट्रीज़ है। फिर दिया है टॉलमी और फिलाडेल्फस जिसके साथ अशोक के राजनय राजनयिक संबंध थे, कहाँ का शासक था? तो ये कहाँ का शासक था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा इजिप्ट का। कहाँ का? इजिप्ट का। अच्छा बताइएगा कि इजिप्ट की प्रेजेंट में कैपिटल कौन सी है, और साथ ही साथ ये भी बताइएगा कि यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम जो है ना ये आपको जो है कहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है। ये एक इंपॉर्टेंट सवाल है, मैंने कहीं देखा था आज इसको। निम्नलिखित में से किसने भारत में स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन नियमित उपयोग के लिए किया था? 82, तो 82 का सही आंसर हो जाएगा विम कैडफिसेस ने, ठीक है। अगला है नर्मदा नदी पर सम्राट हर्ष के दक्षिणवर्ती आगमन को रोका था, तो ये रोका था पुलकेशिन द्वितीय ने। किसने रोका था? तो पुलकेशिन द्वितीय ने। अगला है कि महाबलीपुरम में रथ मंदिरों का निर्माण जो है ये किसके द्वारा करवाया गया था? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? 84 का ये हो जाएगा पल्लवों ने, ठीक है, पल्लवों के द्वारा ये निर्माण कराया गया है। फिर दिया है दिल्ली के किस सुल्तान ने इस उद्देश्य से एक अनुवाद विभाग की स्थापना की कि उसके दोनों संप्रदायों के लोगों में एक दूसरे के विचारों को की जो समझ है वो बेहतर हो सके। तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स फिरोज शाह तुगलक, ठीक है, फिरोज शाह तुगलक। फिर दिया है वारकरी संप्रदाय की मुख्य पीठ कहाँ पर अवस्थित है? तो ये अवस्थित है पंढरपुर में। कहाँ पर? पंढरपुर में। अगला है भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की सफलता का राज जो है वो क्या था? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? डी, ठीक है, उपयुक्त तीनों। तो ये सारे के सारे इसके हमारे आंसर हो जाएंगे। लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र जो है वो कहाँ पर स्थित है? तो फ्रेंड्स ये है गाज़ीपुर में, ठीक है, गाज़ीपुर में जो है ये उपस्थित है। अगला सवाल है कि निम्न महापुरुषों में से कौन भारतीय जागृति का जनक जो है वो कहलाता है? तो भारतीय जागृति का जनक कहलाता है राजा राममोहन राय। 1815 में इन्होंने आत्मीय सभा की स्थापना की थी। 1828 में इन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी, ठीक है। उसके बाद अठारह में इनके द्वारा जो सती का जो ट्रेडिशन था ना उसके अगेंस्ट में आवाज़ उठाई गई और एक कानून पारित किया गया था लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा। अच्छा आप लोग बताइएगा कि राजा राममोहन राय के द्वारा जो है कौन कौन से न्यूज़पेपर और पत्रिकाएँ पब्लिश की जाती थी। नब्बे में पूछा है निम्नलिखित में से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में बाल गंगाधर तिलक ने अभिव्यक्त किया था स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं उसे लेकर रहूँगा। तो ये किया है लखनऊ सेशन 1916 में, ठीक है, लखनऊ सेशन 1916।
अगला है प्राचीनतम कलाकृतियों का प्रमाण संबंधित है, तो ये किससे संबंधित है? तो उच्च पूर्व पाषाण काल से। अगला सवाल देखते हैं, सोहन संस्कृति जो है वो किस संस्कृति का दूसरा नाम है? तो 92 का सही आंसर हो जाएगा आपका पूरा पाषाण संस्कृति। अगला है कि 15 अगस्त 1947 को स्वाधीनता के समय मध्य प्रदेश में कितनी रियासतें थी? तो 93 का सही आंसर हो जाएगा बी, 61 रियासतें थी। ठीक है, उसके बाद जबलपुर के आसपास का ये सवाल जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा बताइएगा कि एमपी जब बना था ना उस समय एमपी की कैपिटल क्या थी? ठीक है, उसके साथ साथ ये भी बताइएगा कि एमपी में जो है कौन-कौन से स्टेट उस समय हुआ करते थे। ठीक है, जबलपुर के आसपास का क्षेत्र पूर्व में किस नाम से जाना जाता था? तो इसको जो है क्या बोला जाता था? 94 का सही आंसर हो जाएगा महाकौशल। अगला देखते हैं, हिंदी भाषा के गीतों के राजकुमार के नाम से जो है कौन प्रसिद्ध है? तो ये प्रसिद्ध है गोपाल दास नीरज। ठीक है, गीतों का राजकुमार, हिंदी भाषा के गीतों का राजकुमार गोपाल दास नीरज है। नर्मदा पुत्र के नाम से कौन फेमस है? तो अमृतलाल बेगड़ फेमस है। ठीक है, अमृतलाल बेगड़। ठीक है, अगला है कि राजा मुचकुंद की गुफाएं जो है वो कौन से ज़िले में आ, पाई जाती है? तो ये कहाँ पर है? तो ये मुरैना में है, राजा मुचकुंद की गुफाएं। फिर दिया है कांग्रेस के वरिष्ठ नेता एवं पूर्व मंत्री तथा साहित्यकार बाल बैरागी का जन्म जो है ये कहाँ पर हुआ है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा रामपुर। मध्य प्रदेश के किस नृत्य को देश की संस्कृति विरासत में शामिल जो है वो किया गया है? तो ये बुंदेली राई नृत्य जो है इसको शामिल किया गया है। मध्य प्रदेश में खुला विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है भोपाल में। भोपाल में जो भोज विश्वविद्यालय है ना उसी को बोलते हैं ओपन यूनिवर्सिटी। ठीक है, तो ये हमने टोटल कितने क्वेश्चन देख लिए? ये हमने हंड्रेड क्वेश्चन आज कंप्लीट कर लिए है। अब आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में। पीडीएफ आपको Telegram channel पे मिल जाएगा।